हेलो यूरीवन कैसे हो आप सब आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे यूनीक टिप्स और ट्रेक्स लेके आई हूँ जिससे के आपकी सारी परिशानिया दूर होने वाली है वीडियो को इन तक जरूर देखिए पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले तो चले इस तरीके से इसे हमें पलट देना है उसके बाद एक रबर या फिर आप धागा ले लिजे या डोरी ले लिजे और बीच वाले हिस्से में इस तरीके से बान दीजे बीच वाला भी नहीं जैसे की गले की साइड हमें बंद करनी है तो देखिए इस तरीके से नीचे वाला ह जिससा मैंने ज्यादा रखा है और उपर वाले गले के हिस्से के साइड इस तरीके से मैंने एक रबर लगा दिया अब हिसे हम सीधा कर लेंगे सीधा करने के बाद आप देखोगे कि यहां से यह बन गया है एक और इसमें हमने इसे काटा नहीं है बिल्कुल फाड़ा भी नही जिसे की हम किसी भी चीज को ढखने के लिए यूज कर सकते हैं जैसे की सिलेंडर या फिर बड़े-बड़े ट्रैवलिंग के जो बैग होते हैं उसे भी हम अच्छे से कवर कर सकते हैं तो देखे इस तरीके से मैंने सिलेंडर के उपर इसे रख दिया है कितना प्यारा लग साथ ही में हमारा सिलेंडर भी अच्छे से कवर हो गया मतलब आप इसे घर पर कई भी रखोगे ना घर भी अच्छे से और अंदर की वो भी सही सलामत रहेगी जरू ट्राइ कीजिए ट्रिक अच्छी लगी हो तो दोस्ते के साथ भी शेयर जरूर करें तो हमारा नेक्स इसकी जो शाइनिंग है ना बहुत ही अच्छे से बनी रहती है और बस ऑईल करके हमें नहीं छोड़ना है और एक काम करना है जिससे कि हमारा ये लकडी का बरतन सालों साल तक चलेगा और इसकी जो शाइनिंग है वैसे की वैसी रहेगी तो इसे हमें धूप दिखाना है तो तो हमारा next tip है double tape को लेके, अक्सर आपने देखा होगा आजकर double tape का हम जब भी use करते हैं दीवार के उपर तो पूरी पपड़ी निकल के आती, मतलब कलर भी निकलता है और पूरा अंदर से cement मी निकलने लगता है, इस तरीके से वो हो जाता है, तो इसके लिए बहुत ही बड़ काना है उसके size का ही आप ये दूसरा वाला tape ले लीजे, पहले दीवार पे इस तरीके से लगा लीजे, transparent वाला tape या फिर basking tape, उसके बाद आप इस तरीके से double tape उसके उपर लगा दीजे, इससे क्या होगा न हमारे जो दीवार है उस पे double tape चिपकेगा ही नहीं, तो बिलकुल आराम से हम इसे use कर पाते हैं, तो ये वाली trick तो आपको जरूर कामानी चाहिए, क्योंकि देखें, हर बार इसे use करते टाइम ये वाली दिक्कत होती ही है, तो हमारा next tip है इस तरीके के bottle को लेके, अक्सर आपने देखा होगा, जब भी कोई हम bottle बहुत दिनों से use करते हैं, बाटल इतनी अच्छी है कि फेकने का भी मन नहीं करता, इतनी चोटी सी प्रॉब्लिम के वज़े से पूरी bottle फेकने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, रबर लगाने के बाद आप जब धकन लगाओगे तो देखो कि बहुत ये अच्छ से ये टाइट बैटता है, इसमे दो स्टोन तो हमें मिल जाते हैं, तो ये मिले हुए स्टोन हम कैसे इसके उपर चिपकाएंगे, इसके लिए अलग से फेवी कॉल है, फेवी कुल लेनी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, किसी भी टाइम हमारे पास निल पेंट तो ज़रूर होता है पर्स में, तो इस त हम ये स्टोन लगाएंगे, तो यहां पर आप देखोगे, बहुत ही आराम से ये चिपक जाता है, और बिल्कुल भी नहीं निकलता, बहुत मजबूती से चिपकता है, मैं तो कहते हूँ, अगर ये आपको पिन बार-बार यूज़ करनी है, और स्टोन गिरने का अगर डर ल अगर इसके दो फाइदे हैं, एक तो इसके स्टोन नहीं किरेंगे, दूसरी इसमें बहुत ही बड़िया शाइनिंग आईगी, आप ज़रू ट्राइ कीजी, जैसे की पुरानी बैंगल्स होती है, पुरानी जो चीज़े होती ने, इसमें से पूरी जो शाइनिंग है, इस त तो इस यहाँ पर पहने देखे, थोड़ा सा इस तरीके से निकाल लिया है, ज्यादा बिल्कुल भी नहीं चाहिए, और इसमें जो कच्रा गिर रहा है, एक ही बार में उसे थोड़ा सा खिलाते हुए, अच्छे से निकाल दीजे, क्योंकि बार बार ये गिरता रहेगा, तो दिक्कत ही हो जाएगी, तो इस तरीके से हमें इसे थोड़ा सा मसलते हुए सारा साफ करना है, अब देखोगे, ये न थोड़ा सा इस तरीके से करने के बास सॉफ्ट बन जाता है, और हमें सॉफ्ट ही चाहिए, बिल्कुल अगर टाइट हो न तो इस तरीके से इसे निकाल अच्छे से अलग-अलग कर लीजे तो हमारा काम आसान हो जाएगा तो यहाँ पी दिखें मैंने दोनों को अच्छे से क्लीन कर लिया है और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले चानल पे आप नए हो तो ज़रू सस्क्राइब करें ऐसी यूसफुल वीडियो में आपके इस तरीके से हमने जो टूल बनाया न अनारियल के चिलके की मदद से उसका यूज हम बहुत ही बढ़िया कर सकते दिखें होली हो चुकी है तो इस तरह के से पूरा गंदा हो चुका था हाथ धोनी की वज़े से तो मैंने देखे कितने अच्छे से इसे क्लीन कर लिया है बिना हाथ लगाया और कम महनत में जो नारेल का उपर वाला हिस्सा है आप देखोगे बहुत ही बड़िया काम करता है क्लीनिंग के लिए ज्यादा तर देखो बात्रूम में या फिर सिंक हो जाए वाश बेसिंग हो जाए इस तरीके के चीजे ना बहुत जल्दी गंदी हो जाती है जैसे बात्रूम टाइल सापको क्लीन करने के लिए हाथ लगाने की जूरत नहीं पड़ेगी यह हमने जो टूल बनाया है इससे हमारे यह काम बहुत आसान होगा जरूर ट्राइ करें और ट्रिक पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले तो हमारा नेक्स टिप है इस तरीके के मैशर को लिखे अकसर हम जब मैशर का यूज करते हैं आप देखोगे यह बस एक ही यूज होता है कि कोई भी चीज को मैश कर लो पर इसका कुछ हटके और अलग यूज हम देखने वाले हैं तो यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे करने के लिए एक उपर वाला हिस्सा होता है इससे हम इसे कही भी हैं कर सकते हैं इसमें से जो चाहे मर्जी हम निकाल के यूज कर सकते हैं तो देखे घर भी और और चीजों का भी अच्छे से यूज हम कर पाएंगे तो आपको सबसे जादा कॉन सी ट्रीक अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले तो चलिए फिर मिलते हैं से नए वीडियो के साथ